Hello students, welcome back to the channel. Last video में हमने Asexual Reproduction के बारे में पढ़ा था. इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Sexual Reproduction. तो सबसे पहले हम बात करेंगे Sexual Reproduction and Flowering Plants के बारे में. Then afterwards, we will move towards the human. तो अब जैसा कि हमने पढ़ा था, Asexual Reproduction में उनली Single Parent involved है. और उसमें कोई भी Variation देखने को नहीं मिलता है. अब Sexual Reproduction के अगर हम बात करें, तो उसमें Two Parents का Involume होता है. First one Male Gamet and second one is Female Gamet. इन दोनों का Fusion होने के बाद जो है Zygote बनता है. और इसमें Variations देखने को मिलते हैं. Because इसमें दोनों Gamets का Involume है. तो आईए सबसे पहले देखते हैं Flowering Plants में Sexual Reproduction. अब सबसे पहले जो एक Plant होता है, उसका Reproductive Organ जो है, वो है Flower. और Flower में ही Male और Female Gamet present होता है. और कहीं ऐसे Flowers हैं जिनमें Only Male Gamet होता है और Only Female Gamet present होता है. ऐसे Flowers जिनमें बोथ Gamets present होते हैं, that is Male और Female, उन्हें बोला जाता है Bisexual Flowers. और ऐसे Flowers जिनमें Only Single Gamet present है, वो हो सकता है Male या फिर Female. ऐसे Flowers को हम बोलते हैं Unisexual. तो आईए सबसे पहले हम Flower के Example से समझते हैं, जो ये है Bisexual Flower की कैसे जो है Sexual Reproduction पॉसिबल होता है. अब सबसे पहले, इस इस दे लॉंगिट्यूडन सेक्शन आप दो फ्लार. इसमें जो ये Colored, जो हम देखते हैं, like Rose Petals, ये आप अज्यूम कर सकते हैं, एक Bisexual Flower है, for example, Hibiscus. तो जो ये Petals होते हैं, जो ये Colored, जो Structure होता है, Flowers में, जिसे हम like Rose Petals भी बोलते हैं, और Different Flowers के Petals होते हैं, तो ये जो Colored Part होता है, इसे बोला जाता है Petals. ये होते हैं Attraction के लिए, ये जो है, इसका जो Color है, वो Insects को Attract करता है, या हम बोल सकते हैं, Pollinators को Attract करता है, during the Pollination Process. तो ये है Petals, जो Colored Part होते हैं, फ्लार का, इसमें जो ये Leafy Structure होता है, जो Below में प्रेजंट है, ये Leafy Structure, Greenish, इसे बोला जाता है, सेपल. और Group of Sepples को बोलता है Calyx, और Group of Petals को बोला जाता है Corolla. अब, जो ये सेपल है, जब एक फ्लार, जब न्यू जो बड होती है, उसमें जो फ्लार आता है, उससे पहले जो है, ये सेपल्स, जो है, पूरे फ्लार को Covered रखता है, Bunch of Sepples. जो ये सेपल्स का ग्रुप है, ये जो Green color का Leafy Structure होता है, फ्लार के नीचे, तो ये ऐसे Enclosed रहता है, ये जो बड होती है, जिसमें की फ्लार होता है, जो फ्लार आने वाला होता है, तो ये जो बड होती है, उसको Enclosed रखता है. कौन? सेपल, जो Leafy Structure है, तो ये उसको Enclosed रखता है, तो Group of Sepples को बोला गया है Calyx, और जो ये पूरा Group of Petals है, ये काफे सारे Petals होते हैं फ्लार में, उन्हें बोला जाता है Corolla. This is Calyx and Corolla. अब बात करते हैं मेल पार्ट की, तो मेल पार्ट में सबसे पहले ये Enthar, Enthar के बारे में हम बात करेंगे, ये Stock like Structure होता है, इसे बोला जाता है Filament, और Filament के उपर प्रेजंट होता है, Filament beer करता है Enthar को, जो ये है, मेल गैमिट, Enthar के अंदर प्रेजंट होता है पोलन ग्रेंट, तो Enthar और Filament को मिलकर बोला गया है Stamen, Stamen जो है, वो है मेल गैमिट, इसमें Enthar और Filament प्रेजंट है, और Enthar के अंदर जो है, पोलन ग्रेंट प्रेजंट होता है, तो ये हो गया मेल गैमिट, Enthar प्लस फिलामिट इक्वल टू स्टेमिट, और इसे Androsium का नेम भी दिया गया है, तो ये पूरा हो गया हमारा मेल गैमिट, ये जो इसका सिंबल है, ये मेल गैमिट, Enthar प्लस फिलामिट, स्टेमिट भी बोल सकते हैं और Enrosium भी बोल सकते हैं, तो ये हो गया हमारा मेल गैमिट, अब बात करते हैं, फीमेल गैमिट की, तो सबसे पहल वाला जो structure है वो sticky substance होता है उसमें और उसे बोला जाता है stigma sticky and stigma are the same तो जो stigma होता है अपर पार्ट ये काफी sticky होता है ताकि जो pollen grains आएंगे pollen grains आके यहां पे stuck हो जाएं जो है यहां पे आके ताकि वो अंदर जाके fertilization का process कर लें इसलिए जो stigma है काफी sticky substance होता है stigma का और उसके नीचे present है style जो stigma के नीचे cube like structure है उसे बोला गया है style तो stigma सबसे पहला पार्ट और style जो है second oven थर्ड पार्ट जो है female gamit का वो है ovary stigma style and ovary और ovary के अंदर ये जो structure है इससे बोला गया है ovule और ovule के अंदर present होता है egg cell एक cell वो ऐसा female gamit है जहां पे male gamit आके fuse करेगा ये ovary का जो है egg है तो ये हो गया stigma ये style and then ovary और ovary के अंदर present है ovule जो है अंदर वाला जो circle है वो है ovule और उसके अंदर present है egg cell तो ये हो गया हमारा stigma style और ovary और ovary को ही बोला गया है site of fertilization because ovary के अंदर ही pollen grain आके जो है fuse करेगा egg cell के साथ इसे इसलिए ovary को बोला गया है site of fertilization तो ये हो गया हमारा female gamit और stigma style और ovary जो हमने यहां बात करी stigma जिसके ओपर sticky substance present है then style, cube-like structure और we can say stalk और उसके नीचे present है female gamit that is ovary और ovary के अंदर ovule और उसके अंदर present है हमारा egg cell तो stigma style और ovary साथ में मिलके बनाते है pistol P-I-S-T-I-L pistol और इसे इन सब को साथ में बोला गया है gynosium और यह female gamit का symbol यह है पूरा हमारा gynosium you can say pistol gynosium और stigma style और ovary तो यह हो गया हमारा Alice of flower जिसमें सबसे पहले हमने देखा petals जो colored part है जो pollinators को attract करते हैं वो है petals different different colors की हो सकते red pink white yellow etc और group of petals को बोला गया है corolla उसके बाद में sepals जो green leafy like structure है जो enclosed होता है और जो अंदर bud होती है जो flower आने वाला होता है जो चोटी सी सबसे पहले bud आती है तो उसको enclosed रखता है green leafy like structure सेपल सेपल enclosed रखता है जो बढ़ होती है उसको और group of sepals को बोला गया है kellex तो group of sepals is kellex and group of petals is corolla ओके फिर हमने बात करी male gamete के बारे में एंथर and filament एंथर के अंदर प्रेजेंट है pollen grains और एंथर और filament को बोला गया है stamen और विकन से endrosium then हमने female gamete के बारे में बात करी stigma style and ovary इसे साथ में बोला गया है pistil और gynosium तो यह हो गया हमारा female gamete और ovary के अंदर प्रेजेंट है ovule और ovule के अंदर प्रेजेंट है egg cell और site of fertilization है ovary वही पर pollen grain आके use करेगा egg cell के साथ इसलिए site of fertilization ovary को बोला गया है now let's move towards the जो है अपना एंथर का डाइग्राम अब जो एंथर का structure है वो हमेशा by lobed होता है एंथर by lobed structure है और उसकी नीचे present है filament filament ही bear कर रहा है एंथर को और एंथर के अंदर present है pollen grains तो यह उसका जो है एंथर का डाइग्राम है अब अगर अपन एंथर को cut करते है transverse तो उसका structure ऐसा देखने को मिलता है tetrad four so these are the tetrad और इसके अंदर present है pollen sex चार सेक present है और सेक के अंदर ही है pollen grains जैसा कि हम यहाँ देख रहे है जो यह एंथर है इसके अंदर pollen grains present है अगर हम इसे ऐसे cut कर देंगे तो अंथर का आप देखेंगे structure ऐसा होगा four four pollen sex होगे और four pollen sex के अंदर ही present है pollen grains और इस structure को बोलेंगे tetrad तो यह हो गया हमारा अंथर का structure और यहाँ हमने देखा female gamete का structure so these are the female and male gamete अब अगर हम बात करें fertilization process की तो fertilization is fusion of male and female gamete and the afterwards formation of zygote तो अब हम देखते हैं fertilization के बारे में तो अब fertilization में क्या होता है सबसे पहले जो यहां sticky substance present है stigma जो है काफे sticky होता है वहाँ पर जो है pollen grains आते है अंथर से like pollination होता है उसके बाद अंथर आते है male gamete से female gamete के पास सबसे पहले pollination जो है वो है transfer of pollen grain from अंथर to stigma यही है pollination का process और pollination के बारे में हम next video में detail में पढ़ेंगे तो pollination हुआ like pollination में जो है anther से pollen grains आए और यहाँ female gamete जो है female organ जो है वहाँ पर आए तो सबसे पहले stigma पे pollen grains आएगा यहाँ पे stick हो जाएगा because of the sticky substance of stigma तो stigma पे आने के बाद जो pollen grains है वो एक लंबी tube form करेंगे वो एक tube form करके वो tube पहुँचेगी ovary के पास तो this is called pollen tube because यह जो tube है यह pollen grains ने form करी है यह tube पहले से female reproductive organ के पास नहीं थी जो यह ovary है यह stigma style ovary है इनके पास कोई भी tube नहीं थी तो यह tube produce करी है यहाँ pollen grains में तो pollen grains आए उड़के जो है एंथर से और जो pollination है वो काफी medium की through हो सकता है देट इस wind, water और insects like honeybees and etc. तो pollination में pollination के वज़े से एंथर से जो है pollen grains आए यहाँ stick हुए stigma पे then pollen grains ने जो है एक tube form करी जो उसने tube form करी उसके through pollen grains पहुँचे because एक medium तो चाहिए उन्हें travel करने के लिए तो pollen grains जो है इस tube के through कहाँ पर पहुँचे ovary के अंदर और हमें पता है जैसा कि हमने डाइग्राम में दिखा है ovary के अंदर हमारा जो है egg cell जो है present रहता है और egg cell के साथ ही जाकर fusion होगा obviously ovary के अंदर जो egg है वही तो fuse करेंगे और then fertilization होगा तो यहाँ पर pollen grain pollen tube के through ovary के अंदर आया और ovary के अंदर आने के बाद जो यहाँ पर egg cell present था उसके साथ जाके जो है pollen grain ने fusion करा तो यहाँ पर fusion हुआ इसका egg cell जो की है female gamete और pollen grain जो की है male gamete तो इन दोनों का fusion होने के बाद यह process हुआ fertilization process ठीक है इसमें सबसे पहले pollination revise कर लेता है pollination के through pollen grain आये और stigma पर आके stick हो गए फिर pollen grains ने जो है tube form करी ovary के अंदर enter हुआ और then enter होने के बाद जो है egg cell के साथ में fusion हुआ then fusion होने के बाद जो है zygote में convert हुआ so this was the fertilization process in a flowering plant तो fertilization हो चुका है यहाँ पर अब fertilization के बाद हम देखेंगे जो conversion हुआ है zygote में वो किसका हुआ है तो जो हमारा egg cell था जिसके साथ pollen grain आके fuse हुआ था fusion of egg cell and pollen grain will convert it into zygote और zygote में convert होने के बाद वो जाएगा embryo बन जाएगा तो जो हमारा यह egg cell था उसने male chemi जो pollen grain के साथ fusion करा और बनाया zygote zygote के बाद में embryo और जो हमारा ovule था जो हमने यहाँ देखा था L.S. ओफ लार में विस ovary के अंदर जो present था वो बन गया हमारा seed में जो seed होती है hard coating उसमें develop हो गया और जो हमारी ovary थी जो site of fertilization था जिसमें जो है यह egg cell रखा हुआ था यह ovary बन चुकी है हमारी fruit में तो यह था process fertilization का और after fertilization जो egg cell है और ovule है और जो ovary है वो क्या-क्या बने like किस में convert हुए ovule बन गया हमारा seed और ovary जो थी वो हमारा fruit बन गया और egg cell zygote and then embryo और जो हमने एंथर के बारे में देखा था एंथर is bilobed structure और अगर हम उसे cut करके देखेंगे तो वो tetrad like हमें देखेगा इसके अंदर pollen sex होंगे और pollen sex के अंदर होते है pollen grains तो यह था हमारा fertilization का process next video में हम pollination के बारे में पढ़ेंगे कि किस-किस medium के थू pollination होता है और pollination के types क्या-क्या है so this was all about the LS of flower this diagram is very important and this is the fertilization process and this is the structure of enter तो यह काफी important है corolla group of petals is corolla group of sepals is calyx and the male gamete androsium and female gamete is gynosium फिर हमने यहां देखा fertilization process जिसमें fusion हुआ किस-किस का pollen grain और जो हमारा egg cell था जो हमारी female gamete थी उसके साथ fusion होके आगे zygote बना and then embryo और हमारी ovule convert हो गए seed में obviously plant है तो seed बनाएगा after fertilization और जो ovary है उसने हमारा fruit बनाया जो है तो यह था egg cell, ovule और ovary का conversion seed, fruit और zygote में और यह एंथर का structure and this structure is also very important fertilization process में बना सकते हैं आप लोगे this was all about the sexual reproduction in flowering plants next video में हम pollination के बारे में पढ़ेंगे and then seed structure and then this topic will be over so thank you and stay tuned